हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? I hope you are doing well and enjoying your studies, isn't it? My name is Encho and you are welcome to my channel. चलिए शुरू करते हैं।
इस वीडियो लेक्चर में हम लोग जानेंगे कि एनिलीन में Steric Inhibition of Protonation यानी एसआईपी इफेक्ट क्या होता है। एसआईपी इफेक्ट को समझने से पहले हम लोग ये जानते हैं कि प्रोटोनेशन क्या होता है। अगर मान लीजिए हमारे पास कोई अमीन है जिसकी एक्वस मीडियम में रिएक्शन हो रही है, ऐसी कंडीशन में अमीन के नाइट्रोजन का ये लोन पेयर यहाँ से एक एच को एब्स्ट्रैक्ट कर लेता है, यानी इसमें अमीन बेस की तरह काम करती है और वाटर का मॉलिक्यूल एसिड की तरह काम करता है। यहाँ से एक एच पॉजिटिव रिलीज होता है, एच पॉजिटिव को एब्स्ट्रैक्ट करके इससे कंजुगेट एसिड की फॉर्मेशन होती है। प्रीवियस वीडियो लेक्चर में हमने ये देखा है किसी भी कंपाउंड के बेस बनने के लिए उसके डोनर एटम पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज होनी चाहिए, और अगर उसके डोनर एटम पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज हो जाती है तो वो कंपाउंड स्ट्रॉन्ग बेस की तरह एक्ट करता है। इसको समझने के लिए हम इन तीन एग्जाम्पल के थ्रू इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। यहाँ पर हमारे पास एक अमोनिया है जिसके एक एच को रिलीज करके यहाँ पर मिथाइल ग्रुप लगाया गया है, और तीसरे कंपाउंड में अमोनिया के दो एच को रिलीज करके दो मिथाइल ग्रुप लगाए हैं। इन तीनों कंपाउंड की अगर बेसिक स्ट्रेंथ को कंपेयर करें तो यहाँ हमें देखना होगा कि तीनों में किस नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा है। चूँकि यहाँ एक मिथाइल ग्रुप है और यहाँ पर दो मिथाइल ग्रुप है, मिथाइल ग्रुप इसमें इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप की तरह काम करते हैं और अपने प्लस आई इफेक्ट से इस नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज कर देते हैं। चूंकि तीसरे कंपाउंड में दो मिथाइल ग्रुप है तो इसके नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इन तीनों में सबसे ज़्यादा इंक्रीज होती है और उसके बाद इसमें इंक्रीज होती है। और अमोनिया में किसी भी तरह से कोई एल्काइल ग्रुप नहीं है तो तीनों ही कंपाउंड में सबसे कम अमोनिया की नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होती है। प्रीवियस वीडियो लेक्चर में हमने ये भी देखा है कि अगर कंपाउंड के डोनर एटम पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जितनी ज़्यादा इंक्रीज होती है उस कंपाउंड की बेसिक स्ट्रेंथ उतनी ज़्यादा बढ़ जाती है, और बेसिक स्ट्रेंथ बढ़ने से वो कंपाउंड स्ट्रॉन्ग बेस की तरह एक्ट करता है और इस कारण से उसमें केबी वैल्यू बढ़ जाती है जबकि पीकेबी वैल्यू डिक्रीज हो जाती है। और उसी वीडियो लेक्चर में हमने पीकेबी और पीकेए वैल्यू में रिलेशन को भी देखा है। अगर किसी कंपाउंड में पीकेबी वैल्यू डिक्रीज होती है तो उस बेस की पीकेए वैल्यू इंक्रीज हो जाती है। इसका मतलब ये है कि किसी कंपाउंड की पीकेए वैल्यू जितनी ज़्यादा होती है वो कंपाउंड उतना स्ट्रॉन्ग बेस होता है। इन तीनों कंपाउंड में चूंकि इस कंपाउंड की नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी सबसे ज़्यादा है और इस कंपाउंड के नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी सबसे कम है, इसका मतलब ये हुआ इन तीनों कंपाउंड में से डाईमेथिल अमीन सबसे स्ट्रॉन्ग बेस होगा, फिर मिथाइल अमीन होगा और सबसे पुअर बेस इसमें अमोनिया होगा।
इस रिजल्ट को हम इसकी पीकेबी वैल्यू के साथ कोरिलेट कर सकते हैं कि जिस कंपाउंड की पीकेबी वैल्यू जितनी ज़्यादा कम होती है वो कंपाउंड उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बेस होता है, और जिस कंपाउंड की पीकेबी वैल्यू जितनी ज़्यादा होती है वो कंपाउंड उतना पुअर बेस होता है। अब बिल्कुल सेम कॉन्सेप्ट को हम एरोमेटिक अमीन यानी एनिलीन और सब्स्टिट्यूटेड एनिलीन में यूज करके देखते हैं। इन दोनों कंपाउंड में सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि सेकंड नंबर कंपाउंड की पैरा पोजीशन पे मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट है। अगर दोनों के नाइट्रोजन को देखें तो दोनों के नाइट्रोजन का जो लोन पेयर है वो डीलोकलाइज होता है, यानी इन दोनों में ही एन एच टू ग्रुप अपना प्लस एम इफेक्ट शो करके इस लोन पेयर को बेंजीन के अंदर माइग्रेट कर सकता है, यानी दोनों ही केस में benzene minus M effect show करती है। अब बात करते हैं इस एक्स्ट्रा मिथाइल ग्रुप का, क्योंकि मिथाइल ग्रुप जो होता है वो प्लस एच और प्लस आई इफेक्ट शो कर सकता है, जिसमें से plus H effect plus I effect से ज़्यादा डोमिनेंट होता है। इसका मतलब ये है कि ये इलेक्ट्रॉन को बेंजीन की रिंग में डोनेट करता है। अगर इन दोनों कंपाउंड की बेंजीन रिंग में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को कंसिडर करें तो कंपाउंड सेकंड की रिंग में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा होती है। इसका मतलब ये हुआ कि जैसे ही इस रिंग में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा होगी, ये नाइट्रोजन का लोन पेयर अब इजीली अंदर माइग्रेट नहीं कर पाएगा, क्योंकि जैसे ही ये अंदर माइग्रेट करेगा इस रिंग में हायर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होने के कारण उसको रिपल्शन होगा। या हम ऐसा कह सकते हैं कि इन दोनों में से इसका जो प्लस एम इफेक्ट होगा वो इफेक्टिवली नहीं लग पाएगा और इस कारण से इस नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी जो है इंक्रीज हो जाएगी। अगर इन दोनों कंपाउंड की बेसिक स्ट्रेंथ को कंपेयर किया जाए तो इस कंपाउंड में इसकी नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा होती है, इसलिए इन दोनों कंपाउंड में कंपाउंड सेकंड स्ट्रॉन्ग बेस होता है। इस रिजल्ट को हम इसकी पीकेबी वैल्यू के साथ कोरिलेट कर सकते हैं कि जिस कंपाउंड की पीकेबी वैल्यू जितनी ज़्यादा होती है वो कंपाउंड उतना पुअर बेस होता है, और जिस कंपाउंड की पीकेबी वैल्यू जितनी कम होती है वो उतना स्ट्रॉन्ग बेस होता है। इसी तरह अगर इन दोनों कंपाउंड की बेसिक स्ट्रेंथ को कंपेयर किया जाए तो दोनों कंपाउंड में डिफरेंस ये है कि एनिलीन की ऑर्थो पोजीशन पे यहाँ पर मिथाइल ग्रुप लगाया हुआ है। अगेन मिथाइल ग्रुप के दो इफेक्ट होते हैं, एक प्लस एच होता है, एक प्लस आई होता है, और इन दोनों इफेक्ट में से प्लस एच इफेक्ट ज़्यादा डोमिनेट होता है और मिथाइल ग्रुप के इलेक्ट्रॉन डोनेशन करने के कारण इस कंपाउंड की नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज हो जाती है। यानी कि इन दोनों कंपाउंड में से सेकेंड कंपाउंड की नाइट्रोजन पर फर्स्ट कंपाउंड की नाइट्रोजन के कंपैरिजन में ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होती है। इसलिए इन दोनों में अगर बेसिक स्ट्रेंथ को देखा जाए तो कंपाउंड सेकंड यानी ऑर्थोमिथाइल एनिलीन की बेसिक स्ट्रेंथ एनिलीन से ज़्यादा आती है। अब बेसिक स्ट्रेंथ के इस ऑर्डर को हम इसकी पीकेबी वैल्यू के साथ कोरिलेट करते हैं। अभी हमने देखा था कि जिस कंपाउंड की पीकेबी वैल्यू जितनी ज़्यादा कम होती है वो कंपाउंड उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बेस होता है। चूंकि इसमें ऑर्थोमिथाइल एनिलीन स्ट्रॉन्ग बेस होना चाहिए तो इसकी पीकेबी वैल्यू ज़्यादा क्यों आ गई? इसकी पीकेबी वैल्यू तो कम आनी चाहिए। इसका मतलब ये है पीकेबी वैल्यू के अकॉर्डिंग एनिलीन जो होती है वो ऑर्थोमिथाइल एनिलीन से स्ट्रॉन्ग बेस होती है। अब ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि ऑर्थोमिथाइल एनिलीन में इलेक्ट्रॉन डिस्प्लेसमेंट इफेक्ट से भी ज़्यादा डोमिनेट एक इफेक्ट डेवलप हो जाता है जो इसकी बेसिक स्ट्रेंथ को डिक्रीज कर देता है, और इस इफेक्ट को हम एसआईपी यानी कि Steric Inhibition of Protonation कहते हैं, जो एक टाइप का ऑर्थो इफेक्ट ही होता है। एसआईपी जिसे हम Steric Inhibition of Protonation कहते हैं, एक टाइप का ऑर्थो इफेक्ट होता है और ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड एनिलीन में स्टेरिक हिंड्रेंस के कारण जब प्रोटोनेशन नहीं हो पाता, ऐसे इफेक्ट को हम एसआईपी यानी Steric Inhibition of Protonation कहते हैं। एसआईपी को समझने के लिए एनिलीन और ऑर्थोमिथाइल एनिलीन की रिएक्शन एक्वस मीडियम में करवाई जाती है। एनिलीन को हम कंपाउंड वन मान लेते हैं और ऑर्थोमिथाइल एनिलीन को हम कंपाउंड सेकंड मान लेते हैं। जब इसकी एसिडिक मीडियम में रिएक्शन होती है तो एसिड से एक एच पॉजिटिव को ये एब्स्ट्रैक्ट कर लेते हैं और दोनों ही बेस है और अपने नाइट्रोजन के थ्रू इस एच पॉजिटिव को इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं। इलेक्ट्रॉन को डोनेट करने के बाद दोनों के नाइट्रोजन और एच में बॉन्डिंग हो जाती है और दोनों के नाइट्रोजन पर पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो जाता है और इनसे इनके कॉरस्पॉन्डिंग कंजुगेट एसिड की फॉर्मेशन हो जाती है। यानी कंपाउंड वन का जो कंजुगेट एसिड है उसे हम conjugate acid of compound one कह देते हैं और कंपाउंड सेकंड का जो कंजुगेट एसिड बनेगा उसे हम conjugate acid of compound two कह देते हैं। अब क्वेश्चन ये है कि कंपाउंड फर्स्ट और कंपाउंड सेकंड में से स्ट्रॉन्ग बेस कौन सा होगा। इलेक्ट्रॉन डिस्प्लेसमेंट इफेक्ट के थ्रू हमको ऐसा लगता है कि कंपाउंड सेकंड जो है वो स्ट्रॉन्ग बेस होगा, जबकि पीकेबी वैल्यू ये बोलती है कि कंपाउंड फर्स्ट जो है वो स्ट्रॉन्ग बेस होगा। इन दोनों में से जो भी स्ट्रॉन्ग बेस होगा उसका conjugate acid must be most stable, क्योंकि हमने प्रीवियस वीडियो में देखा है कि किसी कंपाउंड का कंजुगेट एसिड जितना ज़्यादा स्टेबल होता है वो कंपाउंड उतना स्ट्रॉन्ग बेस होता है। इसका मतलब इनकी बेसिक स्ट्रेंथ निकालने के लिए हमको इन दोनों कंजुगेट एसिड को आपस में कंपेयर करना पड़ेगा और इन दोनों में से जो भी कंजुगेट एसिड ज़्यादा स्टेबल होगा उनका बेस जो है उसकी बेसिक स्ट्रेंथ ज़्यादा हो जाएगी। कंपाउंड सेकंड के थ्रू बनने वाला कंजुगेट एसिड में ऑर्थो पोजीशन पर मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट होने के कारण अब इसके H और मिथाइल के बीच में रिपल्शन डेवलप हो जाएगा और इस रिपल्शन के कारण ही इसके एनर्जी कंटेंट ज़्यादा हो जाएंगे और इसकी स्टेबिलिटी डिक्रीज हो जाएगी। इसका मतलब ये हुआ कंजुगेट एसिड कंपाउंड फर्स्ट और कंजुगेट एसिड कंपाउंड सेकंड में से कंजुगेट एसिड जो कंपाउंड फर्स्ट का है इसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा होती है। प्रीवियस वीडियो लेक्चर में हमने ये देखा है कि जिस कंपाउंड के कंजुगेट एसिड की स्टेबिलिटी ज़्यादा थी उस कंपाउंड की बेसिक स्ट्रेंथ या बेसिसिटी ज़्यादा थी। चूंकि इसमें कंजुगेट एसिड फ्रॉम ए ज़्यादा स्टेबल है इसलिए इन दोनों कंपाउंड में से ज़्यादा बेसिक कंपाउंड फर्स्ट होगा।
अगर कंपाउंड फर्स्ट ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बेस है तो इन दोनों रिएक्शन में से रेट कांस्टेंट किसका ज़्यादा होगा? रेट कांस्टेंट इस रिएक्शन का ज़्यादा होगा क्योंकि इस रिएक्शन में बनने वाला कंजुगेट एसिड ज़्यादा स्टेबल है। किसी भी बेस के थ्रू जब H positive को इलेक्ट्रॉन दिए जाते हैं, इस रिएक्शन को हम प्रोटोनेशन कहते हैं। कंपाउंड सेकंड में ये जो प्रोसेस होता है, यानी प्रोटोनेशन का जो प्रोसेस होता है, वो हिंड्रेंस के कारण इनिबिटेड हो जाता है या पूरी तरह से इफेक्टिवली नहीं हो पाता। इसी कारण से हम कह सकते हैं कि ऑर्थोमिथाइल एनिलीन में एसआईपी यानी Steric Inhibition of Protonation के कारण इसका कॉन्जुगेट एसिड लेस स्टेबल हो जाता है और इसी कारण से एनिलीन जो होती है वो स्ट्रॉन्ग बेस बन जाती है। अब हम क्लियरली ये स्टेटमेंट दे सकते हैं कि ऑर्थोमिथाइल एनिलीन एनिलीन से वीक बेस होती है और ऐसा उसमें Steric Inhibition of Protonation के कारण होता है, जो कि एक टाइप का ऑर्थो इफेक्ट होता है। इस स्टेटमेंट को इसकी पीकेबी वैल्यू के साथ कोरिलेट कर सकते हैं कि जिस कंपाउंड की पीकेबी वैल्यू जितनी ज़्यादा कम होती है वो कंपाउंड उतना स्ट्रॉन्ग बेस होता है, और जिस कंपाउंड की पीकेबी वैल्यू जितनी ज़्यादा होती है वो कंपाउंड उतना पुअर बेस होता है। इस एसआईपी इफेक्ट के डेवलप होने का मेन रीजन क्या था? इसका मेन रीजन ये था कि जब एनिलीन की ऑर्थो पोजीशन पर हमने मिथाइल ग्रुप रखा, यानी कि टू मिथाइल एनिलीन में इस मिथाइल ग्रुप की हिंड्रेंस के कारण इस NH2 के इलेक्ट्रॉन डोनेशन की पॉसिबिलिटी या कैपेबिलिटी डिक्रीज हो गई, जिससे इसका प्रोटोनेशन डिक्रीज हुआ। इसी कारण से ये हमारे पास पुअर बेस बन गया और इसकी पीकेबी वैल्यू इंक्रीज हो गई। इसका मतलब ये हुआ जब एनिलीन की एक ऑर्थो के एच को रिप्लेस करके मिथाइल ग्रुप लगाते हैं तो उसकी बेसिक स्ट्रेंथ डिक्रीज हो जाती है क्योंकि उसमें एसआईपी डेवलप हो जाता है। अगर मान लो एनिलीन की दोनों साइड के ऑर्थो से एच हटाकर दो मिथाइल ग्रुप लगा दें तो ऐसी कंडीशन में इसमें बहुत ज़्यादा एसआईपी इफेक्ट डेवलप होगा। इस कारण से इन तीनों में सबसे ज़्यादा एसआईपी इसमें डेवलप होने के कारण इसकी बेसिक स्ट्रेंथ इन तीनों में सबसे ज़्यादा कम होनी चाहिए। अब अगर इन तीनों कंपाउंड की बेसिक स्ट्रेंथ को कंपेयर किया जाए तो इनमें सबसे स्ट्रॉन्ग बेस एनिलीन होगा, क्योंकि उसकी दोनों ऑर्थो पर कहीं भी कोई हिंडर्ड ग्रुप नहीं है। जैसे ही उसकी एक साइड ऑर्थो पे हमने मिथाइल ग्रुप रखा, इसकी बेसिक स्ट्रेंथ डिक्रीज हो जाएगी क्योंकि इसमें एक साइड एसआईपी डेवलप होगा। और जैसे ही हमने दोनों साइड एक एक मिथाइल रखा तो इसमें एसआईपी बहुत ज़्यादा डेवलप हो जाएगा, जो इसकी बेसिक स्ट्रेंथ को बहुत ज़्यादा डिक्रीज कर देगा। इस कंप्लीट ऑर्डर को हम इसकी पीकेबी वैल्यू के साथ बहुत अच्छे से कोरिलेट कर सकते हैं। जिस कंपाउंड की पीकेबी वैल्यू जितनी ज़्यादा कम होती है वो कंपाउंड उतना स्ट्रॉन्ग बेस होता है, और जिस कंपाउंड की पीकेबी वैल्यू जितनी ज़्यादा हो जाती है वो कंपाउंड उतना पुअर बेस हो जाता है। इसी तरह इस एग्जाम्पल में इस एनिलीन की ऑर्थो पोजीशन पर मिथाइल ग्रुप रखा गया है, जबकि इस एनिलीन की ऑर्थो पोजीशन पर टर्शरी ब्यूटाइल ग्रुप रखा है। तो इन दोनों में से टर्शरी ब्यूटाइल ग्रुप ज़्यादा बल्कि और ज़्यादा लार्जर होने के कारण इस एनिलीन में ज़्यादा डोमिनेंट एसआईपी डेवलप होगा और इस कारण से इस एनिलीन की बेसिक स्ट्रेंथ डिक्रीज हो जाएगी।
बेसिक स्ट्रेंथ डिक्रीज होने के साथ साथ इसकी केबी वैल्यू भी डिक्रीज हो जाएगी और जिससे इसकी पीकेबी वैल्यू इंक्रीज हो जाएगी। अब इसके इस रिजल्ट को हम इसकी पीकेबी वैल्यू के साथ कोरिलेट करते हैं और इसकी पीकेबी वैल्यू से क्लियरली इंडिकेट होता है कि जिस कंपाउंड की पीकेबी वैल्यू जितनी ज़्यादा होती है वो कंपाउंड की बेसिक स्ट्रेंथ उतनी कम हो जाती है। इसलिए इन दोनों में से ऑर्थो पोजीशन पर मिथाइल लगने वाली एनिलीन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बेस होती है। तो गाइज इस वीडियो लेक्चर में आपने एसआईपी यानी Steric Inhibition of Protonation और उसके इम्पैक्ट को बहुत अच्छे से सीखा होगा। साथ में आपने ये भी देखा होगा कि किस तरह ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड एनिलीन जो होती है वो एसआईपी के कारण एनिलीन से पुअर बेस बन जाती है। तो गाइज अगले वीडियो लेक्चर में हम लोग उन कंपाउंड को डिस्कस करेंगे जिनमें नाइट्रोजन डोनर एटम होता है, यानी कि हम ऐसे कंपाउंड को डिस्कस करेंगे जो नाइट्रोजनस बेस कहलाते हैं, जिनका नाइट्रोजन एटम जो होता है वो एक बेसिक साइट की तरह काम करता है।